आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। भ्रष्टाचार के खिलाफ केन्द्र के उठाये गये कदमों की ओर जनता का ध्यान दिलाने के लिए भाजपा आठ नवम्बर को कालाधन विरोधी दिवस मनाएगी। मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय ने प्रदेश के निजी महाविद्यालयों में भी छात्र संघ चुनाव कराये जाने का आदेश दिया। मातृ शिशु मृत्युदर कम करने के लिए राज्य सरकार प्रदेश के सोलह जिलों में विशेष डॉक्टरों की नियुक्ति करेगी। और मध्यप्रदेश ट्रेवल मार्ट सत्ताईस अक्टूबर से भोपाल में आयोजित। अब समाचार विस्तार से। भ्रष्टाचार के खिलाफ केन्द्र सरकार द्वारा उठाये गये कदमों की ओर जनता का ध्यान आकृष्ट करने के लिए भारतीय जनता पार्टी अगले महीने आठ नवम्बर को कालाधन विरोधी दिवस मनाएगी। आज नई दिल्ली में संवाददाताओं से बातचीत में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने पिछले वर्ष आठ नवम्बर को कालाधन विरोधी अभियान को तेज करने के लिए नोटबंदी की घोषणा की थी। श्री जेटली ने आरोप लगाया था कि कांग्रेस ने कालेधन की समानांतर अर्थव्यवस्था के साथ समझौता कर लिया था। श्री जेटली ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी कालाधन विरोधी अभियान का नेतृत्व करेगी और केन्द्र सरकार और राज्यों के नेता इसमें हिस्सा लेंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस एक हारी हुई और हताशा वाली पार्टी है, जिसने कभी कालेधन के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ी। मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय ने प्रदेश सरकार को निजी महाविद्यालयों में भी छात्र संघ चुनाव कराने के आदेश दिये हैं। एनएसयूआई ने लिंगदोह कमेटी की अनुशंसा के अनुसार प्रदेश सरकार द्वारा निजी महाविद्यालयों में छात्र संघ चुनाव नहीं करवाये जाने का आरोप लगाते हुए अदालत में एक याचिका दायर की गई थी। इस पर आज सुनवाई करते हुए मुख्य न्यायाधीश हेमंत गुप्ता और न्यायाधीश वीके शुक्ला की युगलपीठ ने सरकार को निर्देशित किया है कि निजी महाविद्यालयों में भी छात्रसंघ चुनाव करवाये जायें। इस संबंध में तीस अक्टूबर तक अधिसूचना जारी की जाये। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में औद्योगिक विकास के लिए सभी जरूरी अधोसंरचनाएं उपलब्ध कराने के बाद अब किसानों की आय को दोगुनी करने का संकल्प लिया गया है। श्री चौहान अमेरिका के वाशिंगटन में अमेरिका भारत रणनीतिक सहभागिता फोरम के अंतर्गत आयोजित बिजनेस सेमिनार को संबोधित कर रहे थे। श्री चौहान ने मध्यप्रदेश में निवेश की रुचि दिखाने वाली कंपनियों और निवेशकों को मध्यप्रदेश की नई औद्योगिक नीति के लाभ गिनाते हुए मध्यप्रदेश आमंत्रित किया है। श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश की नई औद्योगिक नीति पूरी तरह से उद्योग मित्र है।
भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह ने बैंकों के पूंजीकरण के लिए दो लाख ग्यारह हजार करोड़ रुपये की ऐतिहासिक घोषणा की सराहना की है। एक ट्वीट संदेश में उन्होंने कहा कि यह कदम न केवल व्यवसाय को प्रोत्साहन देगा बल्कि युवाओं को रोजगार भी देगा। श्री शाह ने बुनियादी ढांचे पर छह लाख बानवे हजार करोड़ रुपये खर्च करने की घोषणा की भी सराहना की है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी और वित्त मंत्री अरुण जेटली को बैंक पूंजीकरण के फैसले के लिए बधाई दी। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा मुरैना जिले की नगर पालिका परिषद सबलगढ़ के अध्यक्ष को पद से वापस बुलाने के लिए निर्वाचन कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। सबलगढ़ नगरीय क्षेत्र में आदर्श आचरण संहिता भी आज से प्रभावशील हो गई है। सचिव राज्य निर्वाचन आयोग सुनीता त्रिपाठी ने बताया है कि निर्वाचन की सूचना का प्रकाशन और प्रतीकों का आवंटन सत्ताईस अक्टूबर को होगा। मतदान सत्रह नवंबर को सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक होगा। मतगणना और निर्वाचन परिणाम की घोषणा बीस नवंबर को होगी। मध्यप्रदेश मानवाधिकार आयोग ने राजधानी भोपाल के जयप्रकाश अस्पताल में एक किशोरी के इलाज में लापरवाही बरते जाने पर मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी से रिपोर्ट मांगी है। आयोग की ओर से दायर की गई जानकारी के अनुसार स्थानीय महादेव नगर निवासी अनुष्का दिवाली के दिन टैंकर से पानी भरने के लिए गई, जहां टैंकर की चपेट में आने के कारण उसकी हड्डी कई जगह से टूट गई। उसे उपचार के लिए जयप्रकाश अस्पताल में भर्ती किया गया, लेकिन पांच दिन तक उसे डॉक्टरों द्वारा न देखे जाने की घटना पर आयोग ने संज्ञान लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में इस महीने की उनतीस तारीख को देश और विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये मासिक रेडियो कार्यक्रम का सैंतीसवां संस्करण होगा। श्री मोदी ने ट्वीट में लोगों से अपने विचार और सुझाव नरेंद्र मोदी ऐप और my G O V open forum पर साझा करने को कहा है। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। मातृ शिशु मृत्युदर कम करने के लिए राज्य सरकार ने सोलह जिलों में आकर्षक मानदेय पर विशेषज्ञ डॉक्टरों की नियुक्ति का निर्णय लिया है। ये जिले हैं सिंगरौली, डिंडौरी, सीधी, छिंदवाड़ा, मंडला, रायसेन, विदिशा, बालाघाट, बैतूल, छतरपुर, गुना, झाबुआ, नीमच, सागर और उमरिया। चयनित जिलों में एक एक और अलीराजपुर जिले की दो सीमांत स्वास्थ्य सेवाओं को क्रियाशील किया जाएगा। इससे चौबीस घंटे सिजेरियन ऑपरेशन की सुविधा उपलब्ध हो सकेगी। स्वास्थ्य विभाग विशेषज्ञ डॉक्टर को उनकी योग्यता और अनुभव के आधार पर पदस्थ करेगा।
सतना जिले के चित्रकूट विधानसभा के लिए हो रहे उपचुनाव को लेकर राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों द्वारा जोर शोर से चुनाव प्रचार शुरू हो गया है। प्रमुख राजनीतिक दल भाजपा और कांग्रेस के स्टार प्रचारकों द्वारा रैलियां और सभाएं की जा रही हैं। कल नामांकन पत्र वापस लेने का आखिरी दिन है। उसके बाद उपचुनाव में कितने प्रत्याशी मैदान में रहेंगे, ये स्पष्ट हो जाएगा। यहां फिलहाल चौदह उम्मीदवारों के नामांकन सही पाए गए हैं। मुख्य मुकाबला कांग्रेस के नीलांशु चतुर्वेदी और भाजपा के शंकर दयाल त्रिपाठी के बीच बताया जा रहा है। इधर नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह की उपस्थिति में सतना जिले की पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष और भाजपा की नेता पुष्पा गुप्ता तथा बसपा के नेता अनिल अग्रहरि अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए हैं। माधवराव सप्रे स्मृति समाचार पत्र संग्रहालय द्वारा युवा पत्रकारों से दो फेलोशिप के लिए प्रस्ताव बुलाए गए हैं। फेलोशिप समिति के अध्यक्ष चंद्रकांत नायडू ने आज भोपाल में पत्रकारों से चर्चा में बताया कि आज महावीर प्रसाद द्विवेदी फेलोशिप के लिए आवेदन राष्ट्रीय स्तर पर आमंत्रित किए गए हैं, जबकि गंगा प्रसाद ठाकुर पत्रकारिता फेलोशिप के लिए दायरा मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ होगा। उन्होंने कहा कि फेलोशिप के लिए पच्चीस से पैंतीस वर्ष तक की आयु के पत्रकार तीस नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। प्रदेश में इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। झाबुआ में इस अवसर पर रन फॉर यूनिटी दौड़ का आयोजन किया जाएगा। इधर सागर में भी रन फॉर यूनिटी दौड़ आयोजित करने के लिए आज एक जिला कलेक्टर ने बैठक आयोजित की और तैयारियों की समीक्षा की। कटनी में भी कलेक्ट्रेट परिसर में राष्ट्रीय एकता दिवस की शपथ दिलाई जाएगी। मध्यप्रदेश ट्रेवल मार्ट सत्ताईस से उनतीस अक्टूबर तक भोपाल में होगा। मध्यप्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा आयोजित किए जा रहे ट्रेवल मार्ट में देश और विदेश के लगभग दो सौ से अधिक प्रतिनिधियों और बायर्स के भाग लेने की संभावना है। मार्ट में लगभग पचास टूर ऑपरेटर्स भी हिस्सा लेंगे। देश के अतिरिक्त विदेशों से Australia, US, Britain, Germany, France, Singapore, Hong Kong, South Africa आदि देशों से टूर ऑपरेटर्स के भी इसमें भाग लेने की संभावना है। मध्यप्रदेश शासन द्वारा सुगम संगीत के क्षेत्र में स्थापित राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान अलंकरण समारोह आज इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में हो रहा है। राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान वर्ष 2012 सुविख्यात संगीत निर्देशिका उषा खन्ना को, वर्ष 2015 का ये सम्मान ख्यात पार्श्वगायक उदित नारायण को तथा वर्ष 2016 का ये सम्मान सुप्रतिष्ठित संगीत निर्देशक अनु मलिक को प्रदान किया जा रहा है। इस सम्मान के अंतर्गत प्रत्येक कलाकार को दो दो लाख रुपए की राशि, सम्मान, पट्टिका, शॉल और श्रीफल प्रदान किए जाएंगे।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। मंडला जिले में पुलिस अधीक्षक राकेश सिंह ने पदभार ग्रहण करने के बाद आज मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि जिले में कानून व्यवस्था बनाए रखना उनकी पहली प्राथमिकता है। आगरमालवा जिले के नलखेड़ा में राज्य शिक्षा केन्द्र और प्रथम संस्था के सहयोग से अस्सी शिक्षकों को मास्टर ट्रेनर्स द्वारा प्रशिक्षण दिया जा रहा है। हरदा जिले में सत्ताईस अक्टूबर को उद्यमिता विकास कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इसमें युवाओं को कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। शहडोल जिले में पानी की कमी से लगभग पांच सौ हेक्टेयर में सोयाबीन की फसल सूखकर खराब हो गई है। कलेक्टर ने कहा है कि सर्वे के बाद किसानों को मुआवजा दिया जाएगा। गुना जिले के मधुसूदनगढ़ में आज कृषि उपज विक्रय के बाद नकद भुगतान नहीं मिलने पर किसानों ने चक्का जाम कर विरोध जताया। शाजापुर और आगर जिले के व्यापारियों ने जीएसटी की खामियों को लेकर प्रदर्शन किया और जीएसटी प्रक्रिया को सरल करने का आग्रह किया है। खजुराहो में पर्यटन पर्व मनाया गया। इसके तहत स्कूली बच्चों ने रैली निकाली और पर्यटन बचाने का संदेश दिया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भ्रष्टाचार के खिलाफ केन्द्र के उठाए कदमों की ओर जनता का ध्यान दिलाने के लिए भाजपा आठ नवंबर को कालाधन विरोधी दिवस मनाएगी। मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय ने प्रदेश के निजी महाविद्यालयों में भी छात्र संघ चुनाव कराये जाने का आदेश दिया। मातृ शिशु मृत्युदर कम करने के लिए राज्य सरकार प्रदेश के सोलह जिलों में विशेष डॉक्टरों की नियुक्ति करेगी। और मध्यप्रदेश ट्रेवल मार्ट सत्ताईस अक्टूबर से भोपाल में आयोजित। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार। आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। भ्रष्टाचार के खिलाफ केन्द्र के उठाए गए कदमों की ओर जनता का।